colors tv के पॉपुलर सीरियल तुम में हमने अब तक देखा कि अंश और विक्रम जाते हैं उसी हॉस्पिटल में जहां suhani ने विक्रांत का ट्रीटमेंट किया होता है और अंश है जो वही इंजेक्शन दिखाता है जो कि एक गलत इंजेक्शन पहले से ही अंश ने रखा होता है। और यहाँ पर अंश है जो suhani के खिलाफ विक्रम को बहुत भड़काता है और कहता है कि विक्रांत कभी भी कोमा में जा सकता है। आगे राकेश आते हैं हॉस्पिटल में जहाँ ममता राकेश की बहुत इंसल्ट करती है और चाची जी भी। वहीं आगे विक्रम आता है और कहता है कि suhani ने सब कुछ जानबूझकर किया है, वो इंजेक्शन जानबूझकर दिया है। suhani कहती है इंजेक्शन मैंने दिया है, हो सकता है मेरी से कोई गलती हो गई हो। और आगे अंश कहता है कि और सीधे विक्रांत पापा ने suhani को ही क्यों कॉल किया, और ममता कहती है कि विक्रांत जी तो suhani से नफरत करते थे, फिर उन्हें ये कॉल क्यों करेंगे। वेल यहाँ पर suhani जैसे ही बोलने जाती है तभी यहाँ पर रिया के पापा कहते हैं कि ये कुछ नहीं बोलेगी, इसको तो पुलिस के अंडर देना चाहिए, पुलिस वाले सीधे इससे निकलवाएंगे कि आखिर ऐसा इसने क्यों किया। वहीं suhani कहती है ठीक है, गलती मेरी है, आप पुलिस को बुला लीजिए। आगे ranveer कहता है कि कोई पुलिस को नहीं बुलाएगा, suhani की कोई गलती नहीं है। आगे ranveer और suhani बातें करते हैं और रिया कहती है कि पुलिस आई है और पुलिस suhani को अरेस्ट करती है। और ranveer कहता है कि यहाँ पर suhani की कोई गलती नहीं है और उसने गलत इंजेक्शन नहीं दिया है और मैंने प्रिस्क्राइब किया था, लेकिन पुलिस वाले नहीं सुनते हैं। और ranveer रोकने की कोशिश करता है और ममता ranveer को थप्पड़ मारती है और बेहोश हो जाती है। और आगे suhani को पुलिस अरेस्ट करके ले जाती है, उसके घर वाले रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन पुलिस वाले नहीं मानते हैं। वहीं आगे हम देखते हैं कि जैसे ही पुलिस वाले पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं वहाँ पर कुछ लोग होते हैं और ये लोग अंश के ही होते हैं, क्योंकि अंश ने यहाँ पर ओबरॉय ऑफिस में जो लोग काम करते हैं वर्कर्स, उनको भड़काया होता है और वही वर्कर्स हैं जो यहाँ पर suhani को मारने लगते हैं। suhani को चोट भी लग जाती है। वहीं आगे हम देखते हैं कि पुलिस स्टेशन पहुंचती है suhani, काफ़ी डरी होती है। वहीं ranveer के दोस्त बताते हैं कि suhani पर लोगों ने पत्थरबाजी की है और उसे चोट लगी है। तभी ranveer कहता है कि suhani के खिलाफ कोई जाल है और मैं आता हूँ। अब ऐसे में देखना ये होगा कि क्या ranveer अंश के इरादों को समझ पाएगा, क्या अपनी suhani को बचा पाएगा। जानने के लिए देखना ना भूले sirf tum टेलीविज़न की लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।